कुरोना वाइरस के खत्रा दुनिया भर में लगातार बढ़ता जा रहा है इसी भी चीन पर भी कोरोना वाइरस के कहर को लेकर कई इलजाम लगाया जा रहे हैं संक्रमेंट की सही जानकाली नहीं दी जिससे हाला ताज इतनी खराब हो गए हैं अब हाल ही में अमेरिका, बृटेन, कनाडा, आस्ट्रिलिया और न्यूजिलेंड की खूफिया एजिंसी ने दावा किया कि चीन लगातार वैक्सिन बनाने में भी आड़े आ रहा है खबरों के नुसार इन सभी देशों की खूफिय एजिंसी उन मिलकर करीब 15 पेज का डोजियर तयार किया है इस डोजियर के नुसार चीन नहीं चाहता कि दुनिया को कोरोना वारिस की वैक्सिन जल्द मिल सके इसी बीच उसने लगातार के देशों स्वतंत्र वैग्यानिक संस्थाओं को भी कोरोना के लाइफ सेंपल देने से इंकार कर दिया है सिर्फ चीन ही नहीं चीन के किसी भी वैग्यानिक को ग्राउंड जीरो पर जाने और केज जीरो से मिलने की अजासत नहीं दी गई है ऐसा कहा जा रहा है कि डोजियर के जरिये अमेरिकी राश्पती डोनाल ट्रम्प लगातार चीन पर हमलावर बनी हुए है